Vivek Oberoi की और salman khan की लड़ाई के बारे में लगभग पूरा देश जानता है और इनकी लड़ाई के पीछे की वजह भी सभी को मालूम है। लेकिन ये बात कम ही लोग जानते हैं कि Vivek Oberoi की लड़ाई एक बार फेमस प्रोड्यूसर और डायरेक्टर के साथ भी हुई थी, जिसके बाद उन्होंने Vivek Oberoi को काफी एटीट्यूड और ईगो वाला इंसान बताया था। इनका ये झगड़ा इतना ज्यादा बढ़ गया था कि Vivek Oberoi को काम मिलना भी बंद हो गया था। Vivek Oberoi का ये झगड़ा फेमस director Sanjay Gupta के साथ हुआ था। दरअसल हुआ यूं था कि जब salman khan और Vivek Oberoi का झगड़ा हुआ था तब सबने उनके साथ काम करने से मना कर दिया था। उस टाइम पर सिर्फ Sanjay Gupta ने उनके साथ काम किया था और उन्हें एक फिल्म में साइन किया था, जिसके बाद उनके करियर में भारी उछाल आया था। उस फिल्म का नाम था ShootoutAtLokhandwala, जिसमें हमें Vivek Oberoi एक गैंगस्टर के रोल में नजर आए थे, जिनके इस किरदार को दर्शकों ने भी काफी पसंद किया, जिसके बाद फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। फिल्म के हिट होने के बाद ये भी तय हो गया था कि फिल्म का सीक्वल बनाया जाएगा, जिसका नाम होगा शूटआउट at वडाला। लेकिन इस बार संजय ने अपनी इस मूवी में गैंगस्टर के किरदार में जॉन अब्राहम को लिया और साइड रोल में Vivek Oberoi थे। ये साइड रोल फिल्म में काफी अहम भूमिका में था। इसके बावजूद भी Vivek Oberoi ने इस मूवी को छोड़ दिया। यहाँ तक कि उन्होंने जॉन अब्राहम के साथ फिल्म की शूटिंग भी शुरू कर दी थी और फिल्म की शूटिंग के दौरान ही बीच में उन्होंने दूसरी फिल्म डेविड साइन कर ली, जिसके बाद उन्होंने इस फिल्म को बीच में ही छोड़ दिया। फिर संजय ने ये बयान दिया कि इन फ्यूचर मैं कभी भी Vivek Oberoi के साथ कोई फिल्म नहीं करूंगा। हालांकि आज उनके रिश्ते सुधर चुके हैं। कुछ समय पहले जब उन्हें नेपोटिज्म प्रोडक्ट कहकर ट्रोल किया जा रहा था, तब Sanjay Gupta ने सबको चुप करवाते हुए उनका सपोर्ट भी किया था और बताया था कि वो अपने काम के लिए कितने मेहनती हैं। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, Vivek Oberoi ने ShootoutAtWadala मूवी को रिजेक्ट करके सही किया था या गलत? आप अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही Bollywood से जुड़ी और भी ऐसी ही तमाम चटपटी और मसालेदार खबरें जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।